गाजा के अंदर रहने वाले लाखों लोग इस वक्त ये समची नहीं पा रहे हैं कि आखिर वो करें तो क्या करें इसरैल के प्रधान मंत्री बेनेमिन नेतनियाहू ने तो राजश्र के नाम सम्मोधन में ये साफ कर दिया है कि गाजा के 20 लाख लोग अभड जाए क्योंकि हमास के आतंकियों का वो पूरा सफाया करने का टार्गिट तै कर चुके हैं इस समय गाजा के अंदर हर तरफ ढही होई इमारतों के मलबे और धुआं ही धुआं नजर आ रहा है सड़कों पर अंबुलेंस की गाड़ियां दोड रही है और हालात काफी ज़्यादा खराब नजर आ रहे है जहां भी हमले हो रहे हैं वहाँ पर फिलिस्तीनी लोगों की भीड जोड़कर पूरा मनजर देखकर काप रही है कुछ तजवीरें भी सामने आई है जिसमें गाजा पत्टी में कयामत तूपती नजर आ रही है गाजा के घरों को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया गया है बड़ी बड़ी इमारतों को बम बरसा कर बरबाद कर दिया गया है पूरी गाज़ा पट्टी इमारतों की कब्रिस्तान नज़रा रही है गाज़ा के अंदर कोहराम मचा हुआ है लाशों पर लाशें गिर रही है लोग रोते हुए नज़रा रही है लाशों को सफेद कफन में ले जाया जा रहा है हमास ने युद्ध तो छेड़ दिया लेकिन अब आखिर इन लाशों की जिम्मेदारी कौन लेगा इसरायल की सेना की प्रवक्ता ने तो पहले ही साफ कर दिया है कि यह हमला फिलस्तीन ने शुरू किया है इसलिए अब गाजा के अंदर गिरने वाली हर लाश की जिम्मेदारी भी हमास को ही उठानी पड़े की गाजा के इलाके में इस वक्त शोक और मातम पसर गया है मरे हुए लोगों के शव यात्राएं निकाली जा रही है इन शव यात्राओं में भी लोग इसरैल से बदला लेने की कस्मे खा रहे है सैक्णों की संख्या में लोगों की मौत होने के बाद भी जंग का जुनून उतरा नहीं है जो लोग लाशों को दफनाने आये थे वो तालियां बजा कर नारे लगा रहे है और इसरैल की बरवाधी की काम ना कर रहे थे दूसरी तरफ इसरैल ने भी अपने टैंक युद भूनी में उतार दिये है शनिवार को जब हमास के आतंक्यों ने इसरैल पर हमला किया था तो ना सिर्फ इसरैल की टैंकों को नश्ट किया था बलकि उन पर चड़ कर जश्ट भी मनाया था लेकिन अब युद्ध के मैदान में इसरेल ने अपने टैंकों को उतार दिया है और इसरेल की प्रधान मंत्री बेनमिन नेतनियाहू के आदेश पर एक पूर्ण युद्ध का ऐलान कर दिया है इतना खतरनाक युद्ध शुरू हो चुका है लेकिन इसके बावजूद भी इरान के अंदर जश्ट मनाया जा रहा है शनिवार की सोबह जब हमास का बेहत सफल हमला हुआ तो उसके बाद इरान के अंदर भी कट्टरपंथियों ने शाम के वक्त खूब आतिश बाजी की है जो इरान और इस्रैल के बीच मौजूद नफरत को दिखाता है इसके अलावा तुर्की के अंदर भी हजारों की संख्या में लोग फिलिस्तीन के समर्थन में सड़कों पर उतर आए है दूसरी तरफ पाकिस्तान से भी लगातार हमास को समर्थन किया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर से भी लाखों की संख्या में हमास के समर्थन में ट्वीट हुए है और हैश्टैक सपोर्ट हमास का ट्रेंड करवाया गया है दावे ये किये जा रहे हैं कि अब इस्रैल के अंदर 600 से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं अब सवाल लोटता है कि आखिर आरन डूम इस्रैल के लोगों की रक्षा क्यों नहीं कर पाया इस पर IDF की प्रवक्ता की तरफ से एक बयान जारी किया गया है जिसमें आरन डूम को धन्यवाद बोला गया है साथ ही ये कहा गया है कि अगर आरन डूम ना होता तो ये मौत का आखड़ा और JOSH ज़्यादा हो गया होता दरसल दावा ये है कि इस्वाल में जो लोग भी मारे जा रहे हैं उनमें से ज़्यादातर क्लूज फाइट में मरे हैं ना कि रॉकेट हमलों से तरसल आइरन डॉम की अक्यूरसी 90 प्रतिशत तक मानी जाती है यानि अगर 100 रॉकेट हमले किये जाएं तो 90 तो निश्यत रूप से आइरन डॉम के द्वारा रोप दिये जाएंगे लेकिन बाकी 10 के जमीन पर गिरने की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता यही वज़ा है कि जब हमास की तरफ से 7000 रॉकेट फायर कर दिये गए तो इस्राइल के लिए अपने लोगों को बचा पाना मुश्किल हो गया कैंसे कि जाएंगे आपे लॉके लॉके सब्सक्वारा रॉकेट यॉटी विए तरफ पोल्य तरफ इनकार का इस्राइब अच्छाइब एपने हो पस्तात वें तरफ मार फायर कोगों कोता है क्वे थार रॉकेट है कुल मिलाकर इसराइल और हमास के बीट चल रही ये जंग अब कई हफतों तक चलने वाली है ना ही इसराइल अब जुकने को तयार है और ना ही हमास और ऐसे में अब शांती समझोते की कोई उमीद दूर दूर तक नजर नहीं आती है